सब्सक्राइब करें मेगे चानल क्लासी फ्लेवर्स को और वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाएं आज हम बनाएंगे बढ़िया रिफ्रेशिंग चौबरी मिल्क शेक उसे बढ़ाने के लिए सबसे पहले जाग में डालेंगे चौप्ट चौबरीज पाउडर शुगर और थोड़ा सा थंडा दूद अब इसे एक बार चला लेंगे और एक बार में सारा दूद नहीं डालना है पहले इस तरह से थोड़ा सा डालना है अब इसमें सारा दूद डालकर चला लेंगे आप चाहें तो इसमें चौबरी क्राश या सिरप डाल सकते हैं इनको मैं नहीं डाल रही हूं क्योंकि घर पर बना रहे हैं तो मैं प्योर चौबरी मिल्क शेक बनेगा कोई क्यामिकल नहीं एक दम बढ़िया रिफ्रेशिंग अब इसे ग्लास में पोर कर देंगे और उपर से चौबरी से गार्निश कर देंगे और चौबरी मिल्क शेक बनके तयार है